असलाम लेकुम कैसे हैं आप सर तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक्ससाइज 6B का कुस्टर नंबर 5 तो मेरे पास ये बुक 1 है जिसको हम D1 भी बोलते हैं और उसका ये अपडेटिड 7th एडिशन यानि निव एडिशन मेरे पास मुझूद है तो इस निव एडिशन का ये चैप्टर नंबर 6 चल रहा है मैंने इस चैप्टर के नेम से एक सेप्रेट प्लेलिस बना दी हुए है उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है ताके आपको इस चैप्टर से रिलेटिड तमाम सॉलूशन एक ही जगा पर असानी से मिल सकें इसके लाब तो अब आपको सामने स्क्रिंग पर कोस्ट नंबर 5 की स्टेटमेंट लिखी वे नजर आ रही है और नीचे तमाम पार्ट्स भी लिखे वे नजर आ रहे हैं पहले हैं स्टेटमेंट को समझ लेते हैं फिर स्टेप बे स्टेप तमाम पार्ट्स को सासा सॉल्व करते find a formula for each of the following तो आपको cost number 5 की statement में कहा जा रहा है कि नीचे दिये गए तमाम parts को आपने formulas में convert करके दिखाना है यानि A से लेके D parts तक different statements लिखी हुई हैं आप देख सकते हैं descriptive form में आपने इनको read करना है समझना है और हर statement से एक formula बना कर दिखाना है ये cost number 5 की statement में हमें कहा गया अब formula क्या होता है? formula आप लोग जानते हैं formula बोलते हैं किसी fact को किसी rule को जब भी कोई mathematical expression दो या दो से जादा quantities को आपस में relate करती है तो हम उस चीज़ को भी formula बोलते हैं या आप कहलें को equality का sign आपको नज़र आए part number A से तो आप देखें part number A में क्या लिखा हुआ है? मैं उपड़ से read करूँगा और उस cancer नीचे code करता जाओँगा तो उपड़ लिखा हुआ है product P of three numbers x y and z तो A part में लिखा हुआ है कि आपने formula बनाना है किसका product का और आप जानते है product का मतलब होता है multiply यानि जब भी चीज़ों को multiply किया जाते है हम कहते हैं हमने product find out किया है तो वह कहरे है आपने product का formula बनाना है और product को represent किस से करना है capital P से ये भी बता दिया है कितने numbers के product का formula बनाना है यूजिली रखते हैं right hand side पे भी रख सकते हैं लेकिन usually जो rule है conventionally हम follow करते आ रहे होते हैं वो यह है कि आप जिस चीज़ का formula बना रहे होते हैं आप उसको equality sign के left hand side पे लिखते हैं y multiply by z ठीक है और इनको solve करके कर लें तो P equal आजेगा x को y से और y को आगे z से करेंगे तो आपको पता है जब चीज़ें इस तरह variables multiply हो रहे हो आप इनको इस तरह लिख सकते हैं x y z तो देखें आपने formula बना लिया product find out करने का कितने numbers का 3 numbers का जब भी आप यहाँ x y और z की values put करेंगे इनको multiply करेंगे तो वो इनके product याई P के ही equal आएगा तो यही चीज़ एक formula होता है यहाँ पर आप देख सकते हैं यह P relate हो रहा है x y और z से और बीच में आपको equality के symbol भी नज़र आ रहा है यही एक fact है यही एक rule है इसी को formula बोलते हैं तो A part का answer तो हो गया अब चलते हैं B part की तरफ तो देखें B part में हमारे पास लिखा हुए कि आपने sum find out करके दिखाना है sum और उसको किस से represent किया जा रहा है S से sum S निकालना है किसका of the square of P, P के square का अब किसी भी चीज़ का square कहा जाए तो इसका मतलब है उसके उपर whole part 2 आएगी तो अगर आपको कहा जा रहा है square of P, तो इसका मतलब P cube पर whole part 2 आएगी तो आपने sum निकालना है एक तरह का P square का and the cube of Q और cube का मतलब होता है किसी भी चीज़ का cube कहा जाए तो उसके उपर part 3 आएगी तो आपने P square का और cube of Q, cube of Q को पढ़ेंगे Q cube यानि Q के उपर part 3 इसको पढ़ेंगे Q cube ठीक है तो आपसे कहा जा रहा है आपने sum निकालकर दिखाना है, sum का formula बनाकर दिखाना है P square का और Q cube का तो बड़ा easy है, sum का formula बनाना है, उसको S से present करना है तो पहले आप लिखेंगे S left hand side पे equality का sign डालेंगे और पहले क्या आएगा square of P, square of P को बोलेंगे P square जिसको लिखेंगे इस तरीके से P square जब भी इस तरह का लिखा है square of something, आपने उस चीज को नीचे लिखना है जैसे यहाँ पर square of P था, तो P को पहले नीचे लिखना है और उसके उपड़ यह square डाल देना है, इसी को आप square पढ़ते है इसी को आप whole part 2 भी पढ़ते हैं कभी एक बार तो P square हम इसी को बोलेंगे तो आपने sum निकालना है P square का and the cube of Q और cube of Q से क्या मुराद है, बता चुका हूँ, आपने Q लिखने क्यूब का मतलब होता है part 3 और उपर part 3 लिख देना है तो sum का मतलब होता है plus करना तो आप P square में add कर देंगे sum कर देंगे इसका किसके साथ Q raise to part 3 यानि Q cube का, तो देखें आपने formula बना लिया sum का जिसमें P square plus Q cube को add किया जा सकेगा यानि यहाँ पर P square लिखा हुए, इसमे Q cube add हो रहा है जब आप add करेंगे तो यह इनके sum के equal आएगा, S के equal आएगा यह इस sum का formula बन गया, तो यहाँ पर इसका B part हो गया आगे आप चलिए तो देखें लिखा हुए C part, तो C part को पढ़ते है तो C part में लिखा हुए average, अब आपने formula बनाना है average का जिसको A से, capital A से represent किया जाएगा और 4 numbers, 4 numbers की average आपने निकालनी है वो कौन-कौन से हैं, M, N, P and Q तो आपने एक formula बनाना है, जिससे 4 numbers की average निकाली जा सके और आपको पता है, average का formula क्या होता है या आपने पहले भी निकाली भी होगी अपनी daily life में जब भी आप कुछ numbers की average निकालना चाहते हैं तो आप उनको sum करते हैं और जितनी उनकी तादाद होती है, जितनी वो quantity में मुझूद होते हैं उनसे divide कर देते हैं तो यहाँ पे आपने क्योंकि average का formula निकालना है तो इसी तरह कैसे करेंगे कि पहले average का A यहाँ पे लिखेंगे equality का sign डालेंगे और जितने numbers का average निकालनी होती है हम उसका sum पहले करते हैं यानि पहले आप इनका sum करेंगे तो sum किन numbers का करेंगे जिनकी average निकालनी है तो वो है M, N, P और Q तो आप यहाँ पे लिखेंगे M में add कर दो N N में add कर दें P और P में add कर दें Q तो देखें मैंने पहले इनका sum निकाल लिया इनको आप पहले add कर लेंगे और जब आप इनको add कर लेते हैं तो average निकालने का तरीका यह होता है कि जितने उपर numbers आपने add की होते हैं उनी को आप गिन लें वो कितनी quantity में बनते हैं उसी से आप divide करते हैं तो अगर आप इनको count करें 1, 2, 3, 4 तो यह 4 numbers बनते हैं तो नीचे आपको क्या लिखना पड़ेगा 4 तो आप देखें यह आपके पास average का formula निकालाया किसी भी chart numbers के लिए यानि आप कहले m, n, p, q के लिए तो आप यहाँ पे m, n, p, q की value को put करेंगे प्लस करके जब 4 पे divide करेंगे तो वो a यानि average के equal ही आएगा आपके बताना है और वो minutes में होना चाहिए, यह सबसे important चीज है कि वो minutes में होना चाहिए, आपको पता है time hours में भी होता है, seconds में भी represent होता है, कभी कबार, minutes में भी होता है, तो यहाँ पे वो कह रहे है आपने जो formula निकालना है, बनाना है, वो minutes में आपको answer देना चाहिए, वो minutes के लिहाद से manage होना चाहिए तो आगे लिखाव है time 10 minutes for a train journey of A hours and B minutes तो वो कहले है आप एक ऐसा formula बनाए, किसी train journey का और जो उसकी journey का time है, जो total journey time है, वो उन्होंने बता दिया इस train का वो है A hours and B minutes, तो basically आपको time का formula बनाना है minutes के अंदर, चाहब कहले है time का formula निकालना है, minutes के अंदर किसी train की journey का, और उस train की journey time है, वो आपको बता दिया वो कितना है, यह Professors को journey time है, जो time लगा है, जरनी करने में कितना time है, A hours and B minutes, तो आपने क्या करना है, जब आपने minutes के the time को निकालना है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर A के साथ hours भी आ रहा है तो आपने इस hours को भी minutes में convert करना है ताके आप बता सके हैं कि total journey time कितना बनता है तो अब हम यहाँ पर D part कर लेते हैं तो D part में सबसे पहले आप journey time लिखे हैं जो train का given है मैं यहाँ पर mention करता हूँ कि जो journey time है journey time वो कितना है वो train का यह मैं train का आपको बता रहा हूँ यहाँ पर आप लिख भी दें कि train journey time यह train का journey time है जो उन्होंने खुछ से बताया है वो है A hours A hours and B minutes A घंटे और B minutes के अंदर ठीक है A और B की जगा पर कुई भी value हो सकती ज़स generally उन्होंने A और B दिया है अब आपको पता है आपने इस hours को convert करना है minutes में और जब भी किसी चीज़ को घंटों से minutes में convert करना हूँ तो multiply by 60 करते हैं क्योंकि आप जानते हैं कि one hour जो होता है वो 60 minutes के equal होता है यानि एक घंटे में 60 minutes होते हैं तो जैसा कि आपको पता है कि one hour 60 minutes के equal होते हैं तो इसका मतलब है अब कितने भी hours आज़े हैं अगर आपने इसको minutes में convert करना है तो आप multiply by 60 कर देंगे तो जिस तरह अगर मैंने यहाँ पर लिखना हो two hours और मैं चाहता हूँ कि मैं hours को minutes में convert कर दूँ तो मुझे पता है इसका basic scale basic unit के one hour 60 minutes के equal होता है तो two hours किसके equal होंगे आप two को किस से multiply कर देंगे 60 से तो two times 60 कितना होता है 120 तो आप कहेंगे दो घंटो में 120 minutes होंगे तो इसी तरीके से आपने यहाँ पर भी करना है यहाँ पर a hours लिखा हो है आप इन hours को minutes में convert करेंगे कैसे यहाँ पर a hours है इसको minutes में convert करने के लिए क्लिए करेंगे multiply by 60 जैसे उपर बताया तो आप लिख देंगे a multiply by 60 तो जैसे आप इसको multiply कर देंगे 60 से तो याद रिखेगा जब भी आप hours में किसी भी value को minutes में convert कर रहे होते हैं और आप multiply by 60 कर देते हैं तो अब आप hours नहीं लिखेंगे बलकि उसके जगा पर क्या लिखेंगे minutes यानि यहाँ पर आजएगा minutes और यह rule है आपके पास कि जब यह minutes में आ आगया आगे भी b minutes लिखेंगे तो जब दो same unit हो जएं तो आप इनको add कर देते हैं इनको plus करके लिख लेते हैं तो आप इसमें plus कर देंगे कितने minutes b minutes ठीक है यह इनका unit है आप इनको कठा भी लिख सकते हैं मैंने इनको यहाँ पर separate करके भी फिला लिख दिया है तो आप notice करें 60 को a से multiply करेंगे कितना आजएगा 60 times a यानि 60 a और उसमें plus b कर देंगे तो यह हो जाएगा 60 a plus b जार बात है इनको add तो नहीं किया जा सकता क्योंकि यह like terms नहीं है 60 के साथ a लिखा वा है यहाँ पे सिर्फ b लिखा वा है a और b दोनों letters match नहीं करते है अगर same letters होते है with same part तो तब ही हम इनको add कर पाते है तो इसका मतलब आपका जो train का journey time है वो minutes में आ गया इसमें दोनों values minutes में थी तो आपने train के journey time को किस से represent करना था t से तो इसलिए आप यहाँ पे लिख लेंगे t क्योंकि उन्हें उपर ही कहा था कि जो train का journey time है उसको आपने t से represent करना है तो train का journey time हमारे पास t आ गया minutes के अंदर तो यह answer minutes में है आप देख सकते है 60 a भी minutes में है b भी minutes में है तो यह हमारे पास formula बन गया इस train के journey time को निकालने का और जो कह 60 a plus b जब आप a और b की values put करेंगे right inside को solve करेंगे तो जो answer आएगा वो t के equally आएगा जो के train का journey time है ठीक है in minutes तो यहां तक आप देख सकते हैं हमारे d part भी finish हो गया बाकी parts मेंने आपको उपर समझा दिये हैं उमीद है आपको इत्माम parts समझ आउंगे अच्छे से इन्शाला नेक्स वीडियो से मिलेंगे बाकी solution के साथ